एपिसोड नंबर एट की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है, Sophita अंदर जाती है। उससे पहले उसने जेट से बोला हुआ था कि गाड़ी में जो भी कचरा फैला हुआ है उसको साफ़ करो। जेट गुस्से में वो कचरे को ठीक करने जाता है, तभी वहाँ पर उसका फ़ोन था, यानी कि Sophita का फ़ोन, और वो ईयरफोन ऐसे ही लगा हुआ था। तो वो चेक करता है कि Sophita क्या सुन रही थी। उस टाइम पे उसे पता चलता है कि ये तो वही म्यूजिक है जो रिन प्ले किया करती थी पियानो में, और उसे काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है। और उसके बाद सीन शिफ्ट होता है सीधा रिन के ग्रेवयार्ड पे। वहाँ पर जेट रिन के ग्रेवयार्ड के साइड पे बैठा हुआ था और वो बोल रहा था कि रिन, तुमने और मैंने शायद तुम्हारी बहन को गलत जज किया होगा। हमें लगता था तुम्हारी बहन तुमसे प्यार करती ही नहीं है, लेकिन वो तुमसे बहुत प्यार करती है। अगर ना करती तो आज तक तुम्हारी किया प्ले किया हुआ म्यूजिक कैसे सुनती है, ऐसा वो बोल रहा था। और वो बोल रहा था कि शायद Sophita जिस तरह की दिखती है, जैसा हमने सोचा था उससे अलग है। एंड then हमें दिखाया जाता है उसी टाइम पे एक बंदी आती है और जेट को आवाज़ लगाती है। ये लड़की देखने में एक एयर होस्टेस की तरह दिख रही थी, तो हमें पता चलता है इसका नाम है केट और ये रिन की बेस्ट फ्रेंड हुआ करती थी। जेट उसे पहचान लेता है और केट को भी इसके बारे में पूरी बातें पता थी, मतलब ये उसका बॉयफ्रेंड है वाला रिन का। और उसके बाद केट बोल रही थी कि मुझे कभी मौका ही नहीं मिला रिन के फनल पे आने का, बहुत जल्दी जल्दी Sophita ने सब कुछ कर दिया था, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि वो लड़की इतना जल्दी कैसे कर सकती है। रिन उस फैमिली की एक दूसरी बेटी थी, मतलब बहुत प्यारी होता है ना, लाड प्यार से बड़ा की हुई। जेट बोलता है कि रिन प्रेग्नेंट थी जब उसकी डेथ हुई है। सुनने के बाद केट बोलती है कि तुम्हारा दिमाग खराब है, तुमने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली नहीं जब वो प्रेग्नेंट थी। जेट बोलता है कि वो मेरे बच्चे की माँ नहीं बनने वाली थी, मतलब किसी और से प्रेग्नेंट थी। ये सुनने के बाद केट बोलती है कि तुम उसके बॉयफ्रेंड थे और किसी और से वो कैसे प्रेग्नेंट हो सकती है, तुम क्या बकवास कर रहे हो, ऐसा वो बोलती है। जेट बोलता है कि नहीं, वो मुझसे प्रेग्नेंट नहीं थी। और उसके बाद वो उसे पूछता है कि क्या तुम्हें कभी लगा रिन प्रेग्नेंट है। ये सुनने के बाद हमें पास सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जेट का कैफ़े में रिन आई हुई थी, मतलब ये दोनों जब डेट कर रहे थे और तभी वहाँ पर केट उससे मिलने के लिए आई हुई थी। और उसी टाइम पे रिन को ना सडनली वॉमिटिंग होने लगी थी, तो दोनों हॉस्पिटल पे चले गए थे। और जब रिन डॉक्टर से चेकअप करवा के बाहर आई थी तो केट ने मजाक मजाक में पूछ लिया था कि तुम कितने मंथ के प्रेग्नेंट हो, और रिन ने बोला था कि बस गैस्ट्रिक है। और रिन तब एज एन audience हम जान सकते हैं कि रिन तब से प्रेग्नेंट थी, यानी कि वो शायद जेट को भी पहले से ही धोखा दे रही थी। और उसके बाद उन दोनों ने ऐसे ही वापस आ गए थे और अभी वो वही बातें बताती है। ये सुनने के बाद जेट को भी आइडिया होता है कि रिन पहले से ही प्रेग्नेंट है। और उसके बाद केट पूछती है कि अगर ऐसी बात है तो क्या तुम्हें पता चला वो बंदा कौन है। वो बोलता है कि मुझे नहीं पता, मुझे यही बातें जाननी है कि रिन की मौत के पीछे किसका हाथ है, क्योंकि रिन जब प्रेग्नेंट थी तो उसने वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से मना कर दिया, जिसके चक्कर में रिन ने सुसाइड कर लिया, तो मुझे अब ऐसा जानना है, ऐसा वो बोलता है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है ये दोनों प्लान करते हैं कि अब रिन की मौत के पीछे जो भी है उसके बारे में ये दोनों पता लगाएंगे। ऑफिस पे एक इवेंट हो रहा होता है और यहाँ पर Sophita आती है। रीता एक बंदी को इशारा करता है और उसके बाद वो बंदी आके Sophita पे अटैक करने वाली थी। रीता आके उसे रोक लेता है और जिसके चक्कर में उसके हाथ पे चोट आ गई थी, वो बंदी वहाँ से भाग गई। और उसके बाद पोंग और सारे गार्ड्स उसके पीछे गए थे, लेकिन वो शायद कोई ट्रेन फाइटर थी या ट्रेन अटैकर तो वो इजीली वहाँ से भागने में कामयाब हो जाते हैं, भले ही वहाँ पर जेट आके उसे रोकने की ट्राई कर रहा था। सो अभी हमें दिखाया जाता है Sophita को कृता पूछता है कि तुम ठीक हो ना? Sophita मतलब बहुत कंफ्यूज थी, उसे पता है कि ये बंदा एक्ट कर रहा है, मतलब मुझे बचाने का प्रिटेंड कर रहा है ताकि दुनिया के सामने अच्छा बने। और वो पूछते कि आपका हाथ चोट लग रहा है, तभी कृता बोलता है कि तुम ठीक हो तो मैं भी ठीक हूँ बेटा, ऐसा वो बोलता है। हमें दिखाया जाता है जेट उस बंदी को फॉलो करते करते ऊपर वाले फ्लोर पे पहुंच जाता है, लेकिन वो बंदी ऑलरेडी लिफ्ट यूज़ कर चुकी थी तो उसे स्टेयर्स से जाना पड़ता है। पोंग सीसीटीवी कैमरा वाले रूम में जाता है और वो बोलता है कि सुबह मैंने इस लड़की को ऊपर वाले फ्लोर में देखा था, यानी कि कृथा के फ्लोर में। ये सुनने के बाद जेट उस फ्लोर में जाता है और वहाँ पर कृथा और उसका सेक्रेटरी था। और उसके बाद कृथा का सेक्रेटरी बहुत गुस्सा कर रहा था कि आप मतलब तुम सर के कमरे में कैसे आ गए। और उसके बाद यहाँ पर जो जेट था वो बोलता है कि एक जिसने Sophita को ऐसे अटैक किया था यही तरफ आया हुआ था, इसीलिए मैं यहाँ पर आया हूँ। और उसके बाद वो इधर उधर देखने लगता है, तभी जो कृथा था जेट को देखता है और वो बोलता है कि तुम देखने में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगे, मतलब लुक्स वाइब्स भी और तुम्हारी बॉडी के स्ट्रक्चर भी बहुत सही है, गार्ड बनने के लायक हो, लेकिन तुम एक लड़की का गार्ड बन के क्या करोगे पर्सनल bodyguard, तो क्यों ना तुम मेरे साथ काम करो, मैं तुम्हें जो चाहिए वो सब कुछ दे दूंगा, ऐसा वो बोलता है। तभी जेट उसे बोलता है कि नहीं सर आप बहुत स्ट्रॉन्ग हो, आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो और मुझे ऐसे लड़कों के साथ ज़्यादा बनती भी नहीं है मेरी, ऐसा वो बोलता है। और उसके बाद वो क्या होता है ना, जो बंदी थी वो उसी फ्लोर में ऐसे दरवाजे के ऐसे साइड पे छुपी हुई थी, ऑलमोस्ट खिड़की के नज़दीक। और अब कृथा के फ्लोर पे यहाँ पर उसका जो कृथा का असिस्टेंट था वो बहुत ज़्यादा सुना रहा था जेट को, जिस बात की वजह से उसे वहाँ से वापस आना पड़ता है। हमें दिखाया जाता है नीचे वाले जब Sophita जेट को देखती है तो वो बोलती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसी है, तुम्हारी वजह से आज मेरी जान भी जा सकती थी, अब अपनी सैलरी ले लो और दफ़ा हो जाओ, ऐसा वो बोल देती है। शाम को दिखाया जाता है उन दो मुस्तंडे यानी कि Sophita के लिए नए bodyguard लेके आता है और उसके बाद वो लोग सीधा जेट पे अटैक करते हैं, जेट सबको हरा देता है इजीली। और उसके बाद Sophita के पापा आके बोलते हैं कि ये सब क्या तमाशा हो रहा है, और उइन वही बोलता है, मतलब उइन Sophita के स्टेप मॉम और Sophita तीनों एक ही चीज़ बोल रहे थे कि जेट रिस्पॉन्सिबल नहीं है, आज उसकी जान खतरे में आ गई थी, इसको हटा देना चाहिए, ब्ला ब्ला ब्ला। लेकिन Sophita के पापा बोलते हैं कि उइन को अगर तुम चाहते हो Sophita सेफ रहे तो मैं इन दोनों को जेट को असिस्ट करने दे सकता हूँ, लेकिन मैं Sophita के लिए जेट ही रखूँगा, जेट को मैं फायर करने वाला हूँ नहीं। और उसके बाद वो बोलते हैं कि जेट मेरे कमरे में आओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है जी। और आज जेट की नौकरी जाते जाते ऑलमोस्ट बच जाती है। हमें दिखाया जाता है जो इन था अभी भी बोल रहा था कि मैं अभी जाके तुम्हारे पापा को बता दूंगा कि रीन के मौत के पीछे उसी का हाथ है, मैं नहीं देख सकता इस बंदे को यहाँ पर, लेकिन Sophita उसे मना कर देती है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है जेट और Sophita के पापा के बीच में डिस्कशन चल रही थी। जेट बोलता है कि मैं आगे से ध्यान रखूंगा। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है Sophita के पापा को अभी भी दिल में दर्द हो रखा था, जेट उनको ऐसे बेड पे सुला देता है। और उसके बाद यहाँ पर बातों बातों में जेट बोलता है कि उसकी मॉम भी हार्ट पेशेंट थी तो उसे ये सब आता है। और उसके बाद Sophita के पापा पूछते हैं कि तुमने हमेशा अपनी मॉम के बारे में बोला है, तुम्हारे पापा क्या करते हैं, तुम्हारे पापा बाहर से है क्या? लेकिन जेट वहाँ पर कुछ भी नहीं बोलता। और उसके बाद Sophita की स्टेप मॉम आ जाती है, जिसकी वजह से जेट को बाहर आना पड़ता है। हमें दिखाया जाता है जेट जब Sophita के रूम में आता है तो देखता है Sophita ऐसे ही सो गई थी, उसे वो ठीक ठीक करके सोफे से बेड तक लेके सुला देता है। और उसके बाद वो वही म्यूज़िक प्ले करता है जो उसे सुनना पसंद है। Sophita उसका हाथ पकड़ के प्यार से सो रही थी, तभी जेट उसे बोलता है कि तुम्हें मुझ पर डिपेंड होना नहीं है, मैं यहाँ से चला जाऊँगा, जिस दिन मैं अपनी बेगुनाही साबित कर पाऊँगा, यानी कि उसने रिन को प्रेग्नेंट नहीं किया है वो वाली बेगुनाही तुम्हें खुद ही डिपेंडेंट होना पड़ेगा, ऐसा वो बोल रहा था। और उसके बाद जेट कुछ टाइम तक तो वहीं पर सो गया था, बाद में वो उठ के वहाँ से चला जाता है। हमें सुबह वाले सीन में दिखाया जाता है Sophita के पापा ऐसे चल रहे थे, उन्हें तो फिर से हार्ट अटैक जैसा हो जाता है और जेट आके उनको हॉस्पिटल पे लाने के लिए बोलता है। पाओ जो Sophita के पापा का गार्ड था वो और जेट मिलके उनको हॉस्पिटल पे ले जाते हैं। भले ही Sophita की स्टेप मॉम ने मना किया हो, तो यहाँ पर होता क्या है ना, Sophita की स्टेप मॉम जाके Sophita को उठाती है और वो उससे ऐसे जेट के बारे में उल्टी सीधी बातें करने लग जाती है। हमें दिखा जाता है हॉस्पिटल पे Sophita आती है, Sophita और सब लोग आए हुए थे और Sophita के साथ दो और गार्ड्स भी थे और उन लोगों ने जेट का रास्ता रोका हुआ था। Sophita और Sophita के मॉम को डॉक्टर बोलते हैं कि अभी उनको उनको जो मेडिसिन दिया गया है वो काम कर नहीं रहा है या फिर इरेगुलर हो गया है, वरना उनको इतना ज़्यादा इफेक्ट होना नहीं चाहिए था। तो एज एन audience हम समझ सकते हैं Sophita की स्टेप मॉम का ही कारनामा हो सकता है ये सर, लेकिन वो बोल रही थी कि मैं तो उन्हें इस मेडिसिन दे रही थी। तभी डॉक्टर बोलते हैं कि शायद उनका कुछ और होगा स्ट्रेस की वजह से या फिर कुछ और। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है जेड दो ग्लास पानी लेके आता है और वो पाव को देने वाला था, लेकिन वो एक्चुअली पाव को देने के लिए नहीं आया था। वो बोलता है कि तुम थोड़ा रुको, और उसके बाद वो ऐसा दिखाता है कि गलती से पानी लग गया और दोनों गार्ड्स के ऊपर किसी गिरा देता है और सॉरी सॉरी बोल के दोनों के पकड़ से फ़ोन छीन लेता है। पाव ये सब देख रहा था और उसके बाद जो जेट था उन दोनों को कंटिन्यूसली सॉरी बोले जा रहा था, बोले जा रहा था। जेट दोनों फ़ोन को लेके डस्टबिन में फेंकवा देता है और उसके बाद दिखाया जाता है Sophita और उसकी स्टेप मॉम डॉक्टर से मिलके बाहर आ जाते हैं और यहाँ पर Sophita की जो स्टेप मॉम थी वो तो जेट को सुनाने लग जाती है। ये बोलते हैं कि अगर तुमसे नहीं होता तो किसी और को हायर करो और तुम इस तरह से रिस्पॉन्सिबल मत बनो, तुम्हारी वजह से Sophita के पापा यानी कि उनका नाम कीन है कि इनको इस तरह से टेंशन हो रही है। Sophita बोलते कि आज से ना आपके पास जितने मेडिसिन है पापा के लिए वो सब मेरे ऑफिस पे ले आइए, मैं ध्यान रखूँगी, ऐसा वो बोल देते हैं। तभी Sophita की स्टेप मॉम तो शॉक हो गई थी और वो बोलती कि तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है क्या Sophita? तभी Sophita बोलती कि नहीं नहीं, मुझे आप पे पूरा भरोसा है, बस आपको थोड़ी मीटिंग्स ऐसे गैदरिंग्स और ऐसे कितनी पार्टी अटेंड करनी होती है ना हर दिन, तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं होगा, मुझे पता है, तो मैं देख लूँगी, ऐसा वो बोल देती है। जेड ना स्माइल करने लगता है और उसके बाद Sophita जेड को बोलती है कि आज से पापा की डेली मॉर्निंग एक्सरसाइज का ध्यान तुम रखोगे और I hope तुम्हें ये इसके बारे में दोबारा कहने ना पड़े, ऐसा वो बोल देती है। जेट ओके वाला इशारा कर देता है और उसके बाद दोनों वहाँ से चले जाते हैं। बाहर आने के बाद जेट स्माइल करते हुए बोलता है कि आज तो तुम बहुत स्ट्रेंज बिहेव कर रही हो। तभी Sophita बोलती है कि ये मत सोचना कि मैं तुम्हारी साइड ले रही हूँ, मैं बस अपने पापा की सेफ्टी का ध्यान रख रही हूँ और ऐसे तुम बहुत बहुत ज़्यादा फ्री ऐसे चलते रहते हो, मेरा सर खाते हो, तो सोचा थोड़ा काम बढ़ा दो, ऐसा वो बोल देती है।